नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
इस वीडियो में हम mains answer writing practice के थ्रू एक मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को क्वेश्चन के फॉर्म में डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को क्वेश्चन के फॉर्म में समझते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है, What was the significance of Royal Indian Navy mutiny in the freedom struggle? स्वतंत्रता संग्राम में रॉयल इंडिया नेवी के विद्रोह का क्या महत्व था? सबसे पहले हम आंसर की शुरुआत करेंगे ये बताते हुए कि रॉयल इंडिया नेवी की mutiny स्टार्ट कैसे हुई थी। तो रॉयल इंडिया नेवी की एच एम आई एस तलवार की जो रेटिंग्स थी, रेटिंग्स कौन होती थी? जो कि नेवल फोर्सेस के ऑफिसर्स होते थे, ऑफिसर्स के नीचे की रैंक के जो सेलर होते थे इन्हें रेटिंग कहा जाता था। तो रॉयल इंडिया नेवी की जो एच एम आई एस तलवार की रेटिंग थी उसने भूख हड़ताल कर दी। और भूख हड़ताल करने का इनका मेन मुद्दा क्या था, क्योंकि इन्हें बहुत ख़राब खाना परोसा जाता था, जिसके बारे में इन्होंने अपने आला अफसरों से शिकायत भी करी थी, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया, बल्कि उनके साथ ख़राब व्यवहार किया, अपशब्द बोले। तो इसी की वजह से फिर एक टाइम के बाद इन्होंने विद्रोह कर दिया। तो इन्होंने जब इस हंगर स्ट्राइक करी तो उसमें ख़राब खाने के अलावा और भी इन्होंने मुद्दे उठाए जो कि नेशनलिस्ट इंपॉर्टेंस के थे। और फिर ये धीरे से एक रेटिंग का विद्रोह इतना फैला कि उसमें आम जनता भी जुड़ गई, उसमें एयरफोर्स भी जुड़ गई और उसमें पुलिस भी जुड़ गई। तो ये विद्रोह फैला और इसने काफ़ी बड़ी भूमिका निभा दी इंडिया को इंडिपेंडेंस दिलाने में। और जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिलने के बाद वहाँ के प्राइम मिनिस्टर एटली जब इंडिया आए थे और वो कलकत्ता पहुँचे थे, तो कलकत्ता के सुप्रीम कोर्ट के जज ने, अ, अ, कलकत्ता के जज ने उनसे पूछा था कि आप ये बताइए कि आपको सबसे ज़्यादा टफ पोजीशन क्या लगी थी, सिचुएशन क्या लगी थी इंडिया में, कौन सा विद्रोह आपको सबसे टफ लगा था। तो उन्होंने ये कहा था कि हमें कोई भी विद्रोह इतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा पाया जितना कि ह-, नेवल रेटिंग ने, नेवल रेटिंग का जो mutiny थी उसने हमें पहुंचाया था। तो मेन जब कैबिनेट मिशन आता है तो जब, अ, सरकार को, ब्रिटिश इंडिया गवर्नमेंट को समझ में आ जाता है कि अब तो हमारी फोर्सेज ही हमारा साथ नहीं दे रही हैं, तब उनके मन में डर आता है।
इसीलिए कहा जाता है कि रॉयल इंडिया नेवी की जो mutiny थी वो ब्रिटिश भारत सरकार के ताबूत में अंतिम कील का काम किया इसने। It was the last nail in the coffin of the British Empire in India. तो इनके हड़ताल के मुख्य कारण थे सबसे पहला था नस्ली भेदभाव, और इसी नस्ली भेदभाव के अंतर्गत इन्हें खराब खाना परोसा जाता था। उसके अलावा वरिष्ठ अधिकारियों का इनके प्रति बहुत अपमानजनक व्यवहार था, बहुत अभद्र भाषा का इस्तेमाल वो किया करते थे। उसके अलावा इंडोनेशिया के साथ युद्ध में भारतीय सैनिक का जो प्रयोग किया जा रहा था तो उसके खिलाफ भी इन्होंने अपने विद्रोह में, अपनी स्ट्राइक में आवाज़ उठाई। और इंडियन नेशनल आर्मी के जो ट्रायल हो रहे थे उसके खिलाफ भी इन्होंने आवाज़ उठाई और इंडियन नेशनल आर्मी के सोल्जर्स का ट्रायल भी एक रीज़न बना इस स्ट्राइक का। कौन-कौन सी गतिविधियाँ शामिल थी इस पूरी mutiny में? तो mutiny के अंतर्गत उन्होंने बॉम्बे बंदरगाह पर जहाज़ों को पकड़ा और लंगर डालना शुरू कर दिया, यानी उन्होंने कैप्चर किया और एंकर किया शिप्स को बॉम्बे हार्बर, हार्बर पर। तो मेन ये mutiny शुरू हुई थी बॉम्बे हार्बर से, जो कि धीरे-धीरे फिर कराची से लेकर के कलकत्ता तक फैल गई। विद्रोही बेड़े के मस्तूल पर तिरंगा, अर्धचंद्र और हथौड़े और दराती के झंडे फहराए गए, यानी hoisting of tricolour and crescent and the hammer and sickle flags on the mast of the rebel flag. उसके अलावा विद्रोह शीघ्र ही बंबई बंदरगाह से कलकत्ता और कराची तक फैल गया था और यूरोपीय और पुलिस कर्मियों को इसमें धमकाया गया था। लेकिन इस mutiny की खास बात ये थी कि इसमें धमकाया गया था लोगों को, अंग्रेज़ों को, लेकिन किसी भी ऑफिसर को, अपने बड़े से बड़े को नुकसान नहीं पहुंचाया गया था, कोई भी इसमें वॉयलेंस नहीं हुआ था। पिकटिंग हुई थी, इसमें एक हड़तालें करी गई थी, धमकाया गया था, लेकिन वॉयलेंस बिल्कुल नहीं की गई थी। जल्द ही रॉयल इंडिया एयरफोर्स और स्थानीय पुलिस सेवाओं ने भी शाम, भाग लेना शुरू कर दिया, शामिल हो गई पूरी mutiny में। और कुछ रेटिंग्स ने स्लो डाउन स्ट्राइक का आह्वान किया। कुछ रेटिंग्स ने काम तो किया लेकिन स्लो डाउन स्ट्राइक कर दी कि बहुत धीरे धीरे काम करना उन्होंने शुरू कर दिया, जो भी एक तरीके की स्ट्राइक थी। अगर आपने एक इंडस्ट्रियल लॉ पढ़े होंगे, पिछले साल ईपीएफओ का एग्जाम था, जिन बच्चों ने वो एग्जाम दिया होगा तो उन्होंने इंडस्ट्रियल लॉज पढ़े होंगे, तो इंडस्ट्रियल लॉज में स्ट्राइक के तरीके भी होते हैं। तो काम ना करना या काम स्लो करना, स्लो, धीमी गति से काम करना भी स्ट्राइक का एक रूप होता है, तो वही रूप इन्होंने अपनाया था। फिर हम समझेंगे कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में विद्रोह में क्या महत्व निभाया था रॉयल इंडिया नेवी की mutiny ने। तो सबसे पहले रॉयल इंडिया नेवी के विद्रोह ने ब्रिटिश शासन के अंत तक भारतीयों के दृढ़ संकल्प को मजबूत कर दिया। तो इसमें धीरे-धीरे करके जो आम जनता थी उसने भी इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और इस तरीके से पार्टिसिपेट किया कि जो रॉयल इंडिया नेवी के जो सेलर्स थे उन्होंने अपनी दुकानें उनके लिए खुली कर दी, आप हमारे यहाँ से जो सामान चाहें आप ले सकते हैं, इस तरीके से सपोर्ट करा। उसके अलावा रॉयल इंडिया नेवी के विद्रोह ने सांप्रदायिक एकता देखी, तो जो सेलर्स थे उसमें हिंदू मुस्लिम सब थे, तो उस टाइम पर उन्होंने कोई भी कम्युनल डिफरेंसेस अपने नहीं दिखाए। एज अ ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने काम करा, उन्होंने कोई भी अपनी कम्युनिटी के बेसिस पर काम नहीं करा, एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में काम करा।
और इसमें एकता देखी गई हिंदू मुस्लिम की। उस टाइम पे जबकि इंडिया का विभाजन की बात चल रही थी, रॉयल इंडिया नेवी में हिंदू मुस्लिम की एकता देखी जा रही थी। फिर कैबिनेट मिशन का आगमन रॉयल इंडिया नेवी के विद्रोह का ही परिणाम था और उसके पहले वेवल मिशन फेल हो चुका था, शिमला कॉन्फ्रेंस फेल हो चुकी थी, लेकिन सरकार बात मानने को तैयार नहीं थी, इंडियंस को वो नहीं देना चाह रही थी, ना डोमिनियन स्टेटस की वो बराबर बात कर रही थी। और ये सारे प्लान्स फेल होने के बाद जब रॉयल इंडिया नेवी की mutiny हो गई तब तब सरकार को समझ में आ गया कि अब हमें ट्रांसफ़र ऑफ पावर करना ही पड़ेगा। अब जब हमारी फोर्सेस ही हमारे साथ नहीं है तो हम ज़्यादा दिन तक भारत पर हुकूमत नहीं कर सकते हैं। फिर विद्रोह में ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में अंतिम कील का काम किया। अब हम अपने आंसर को कंक्लूड करेंगे ये बताते हुए कि रॉयल इंडिया नेवी के विद्रोह ने ब्रिटिश भारत सरकार को यह एहसास कराया था कि अब वे देश पर शासन नहीं कर सकते हैं और उन्हें अंततः भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित करनी ही होगी। हालाँकि यह राजनीतिक कार्रवाई का परिणाम नहीं था, यानी कि जो रॉयल इंडिया नेवी की mutiny थी वो किसी भी पॉलिटिकल एक्शन का परिणाम नहीं थी। इसे बड़े-बड़े लीडर्स ने सपोर्ट तक नहीं किया था, इसे कांग्रेस का कोई सपोर्ट नहीं मिला था, इसे और भी पार्टीज़ का कोई सपोर्ट नहीं मिला था। हाँ, कांग्रेस की लीडर अरुणा आसफ अली ने इसे खुल करके सपोर्ट किया था। उसके अलावा कांग्रेस के सारे, सारे बड़े नेता शांत रहे थे इस मुद्दे पर और कांग्रेस नेताओं ने इसका समर्थन नहीं किया था और नाविकों को स्वतंत्रता सेनानियों को उपाधि भी नहीं दी गई, जबकि इस रेटिंग ने इतना महत्वपूर्ण योगदान दिया था भारत को आज़ादी दिलाने में। अंग्रेजी सरकार के मन में डर लाई ये पूरी mutiny, लेकिन बाद में ये हुआ कि क्योंकि इसे लीडर्स ने सपोर्ट नहीं किया था इसलिए सेलर्स को फ्रीडम फाइटर की उपाधि भी नहीं मिली। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। अगले वीडियो में हम मेंस के पर्सपेक्टिव से एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन के फॉर्म में डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.